देखो एक टर्म आता है PROBABILITY में इवेंट। इवेंट, देखो इवेंट को ई कहते हैं, ई। इवेंट क्या होता है? इवेंट होता है सैंपल स्पेस का सबसेट, है ना, सबसेट, ठीक है। If S be sample space of a random experiment, ठीक, एस जो है वो किसी रैंडम एक्सपेरिमेंट का सैंपल स्पेस है, then event is subset of S. मतलब जो इवेंट होगा वो सैंपल स्पेस का सबसेट होगा, सबसेट। अब सबसेट क्या होता है ये हम जानते हैं, जैसे हमने पढ़ा था। जैसे मान लो कोई सेट ए है, इसमें वन टू थ्री तीन एलिमेंट्स हैं और हमसे कहा जाए इसके टोटल सबसेट्स निकालिए, तो एक हो गया वन, एक हो गया टू, एक हो गया थ्री, एक हो गया वन टू, एक हो गया टू थ्री, एक हो गया वन थ्री, एक वन टू थ्री हो गया और एक फाइव हो गया, है ना। तो देखो ये टोटल सबसेट्स हमको मालूम है, ऐसे निकलते हैं। इनका नंबर टू की पावर थ्री मतलब एट होगा। जैसे थ्री एलिमेंट्स हैं तो सबसेट्स होंगे एट। देखो काउंट करो, one two three four five six seven eight, है ना। देखो हर सेट खुद का सबसेट होता है और फाइव ही, है ना, फाइव ही सबसेट होता है हर एक सेट का, ठीक है। देखो तो इवेंट क्या है? सैंपल स्पेस का सबसेट। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल हमने कहा कि हमने थ्री कॉइन्स को टॉस किया, है ना, थ्री डिफरेंट, अगर कुछ भी ना लिखा जाए तो वो डिफरेंट ही माना जाएगा, है ना। और मैंने बताया था पहले भी आपको कि जैसे अगर हम तीन डिफरेंट कॉइन्स को एक साथ टॉस करें या एक ही कॉइन को तीन बार टॉस करें तो केसेस सेम होंगे। जैसे दो डाइस को एक साथ फेंकें या एक ही डाइस को दो बार फेंकें तो केसेस सेम होते हैं। ये मैंने पहले भी आपको ये बात समझाई थी, है ना। तो जैसे मैंने कहा थ्री कॉइन्स को टॉस किया या एक ही कॉइन को तीन बार टॉस किया, तो हमने देखा था कि सैंपल स्पेस ये होता है, एच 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 होता है, एच एच टी होता है, एच टी एच होता है, टी एच एच होता है। देखो टी टी एच होता है, टी एच टी होता है, एच टी टी होता है, ट्रिपल टी होता है। देखो ये हमारा सैंपल स्पेस होता है अगर हम तीन कॉइन्स को टॉस करेंगे तब, ठीक। अब देखो यहां से मान लो मैंने एक सबसेट ले लिया ट्रिपल एच, तो ये हमारा इवेंट हो गया, इवेंट है ना, इसका एक सबसेट ले लिया क्योंकि इसके बहुत से सबसेट बन सकते हैं, उनमें से एक सबसेट ये है तो ये इवेंट है। ये किस, अब देखो इसको लैंग्वेज में कैसे बोलेंगे, कहेंगे इवेंट ऑफ ऑल हेड्स। ये क्या हो गया बोलो, ये हो गया इवेंट ऑफ ऑल हेड्स, सारे हेड आने की इवेंट है ना। देखो जैसे मान लीजिए मैंने ये ले लिया कि H H T, H T H और टी एच एच, देखो ये भी इसका एक सबसेट है, ये भी एक इवेंट हो गया, तो इसको मैंने ई टू कह दिया, तो ये क्या हो गया, ये हो गया इवेंट ऑफ टू हेड्स, दो हेड आने का event, event of two heads, दो हेड आने का इवेंट। तो यहां से बहुत सारे सबसेट बन सकते हैं। अच्छा एक तरीका देखो ये कि मैं कोई भी ना लूं, मैं फाई को ले लूं, तो ये भी एक इवेंट है, है ना, ये भी एक इवेंट है। इसको कहते हैं इम्पॉसिबल इवेंट, है ना। फाई का मतलब हो गया इम्पॉसिबल इवेंट, मतलब कुछ भी नहीं लिया, हमें कुछ भी नहीं चाहिए, तो कुछ भी नहीं चाहिए तो हम कहेंगे भाई ये इवेंट कभी नहीं होगी। इम्पॉसिबल इवेंट का मतलब ऐसी इवेंट जो कभी नहीं होगी, इम्पॉसिबल इवेंट फाई। अच्छा एक काम करें, हम पूरे पूरे एस को ही ले लें, है ना, हम पूरे पूरे एस को ही ले लें, क्योंकि हर सेट खुद का भी सबसेट होता है, तो ये भी एक इवेंट हो गया, है ना। जैसे मैंने बताया था कि अगर पूरे सेट को ले लोगे वो भी एक सबसेट है, तो अगर हम पूरे पूरे एस को ले लेंगे तो वो भी एक सबसेट है और वो भी एक इवेंट है। इसको बोलते हैं सर्टेन इवेंट, सर्टेन इवेंट मतलब इस इवेंट का होना निश्चित है, है ना, इस इवेंट का होना निश्चित है। फाई का मतलब कुछ भी नहीं लिया तो इम्पॉसिबल इवेंट, एस लिया, एस का मतलब पूरा पूरा सैंपल स्पेस लिया, तो पूरा पूरा सैंपल स्पेस भी इसका सबसेट होगा और वो भी एक इवेंट कहलाएगा, क्योंकि हर एक सबसेट इवेंट है। तो जितने सबसेट पॉसिबल हैं उतने ही इवेंट पॉसिबल। जैसे मान लो इसमें आठ एलिमेंट हैं, देखो one two three four eight eight elements हैं, तो अगर एट एलिमेंट्स हैं तो इसके टोटल सबसेट्स कितने हो गए, इसके टोटल सबसेट्स हो गए two raise to the power eight, तो वही इसके टोटल इवेंट्स भी हो गए, है ना। तो इसके टोटल इवेंट्स कितने हो गए बोलो, two raise to the power eight, है ना। तो इतने सारे अलग-अलग इवेंट पॉसिबल होते हैं। तो इवेंट बहुत सिंपल है, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या आया, एक्सपेरिमेंट आया, ध्यान दो।
एक्सपेरिमेंट से निकला रैंडम एक्सपेरिमेंट, रैंडम एक्सपेरिमेंट से निकला सैंपल स्पेस, है ना। तो रैंडम जो एक्सपेरिमेंट था उसके सारे पॉसिबल आउटकम्स जो थे उसी को हमने क्या कहा बोलो, सैंपल स्पेस। सैंपल स्पेस से आया इवेंट। इवेंट क्या है? इवेंट है सैंपल स्पेस का कोई भी सबसेट, है ना। बहुत सारे सबसेट पॉसिबल है, तो उसमें से कोई भी सबसेट ले लेंगे, वो एक इवेंट है। अब हम समझेंगे आखिर PROBABILITY क्या होता है, है ना। PROBABILITY देखो, जैसे यहां पर जो हमारा एस है, एस में 8 पॉइंट्स है, 8 पॉइंट्स एन एस। अब देखो जैसे ये इवेंट है E1, तो E1 में एक पॉइंट है, एन ऑफ E1 कितना है 1, इवेंट में एक पॉइंट है। देखो आपने सैंपल स्पेस का एक पॉइंट लिया। अब देखो जैसे E2 है तो E2 में 3 पॉइंट्स है, 3, तो एन ई क्या हो गया बोलो 3, है ना। ये चीज है। मान लो पूरा पूरा एस ले लिया तो पूरा पूरा एस ये भी एक इवेंट है, तो इस इवेंट में फिर से 8 पॉइंट्स हो जाएंगे, है ना। तो नंबर ऑफ पॉइंट्स इवेंट भी निकाल सकते हैं, है ना, और number of point sample space भी निकाला जा सकता है, ध्यान दो, ठीक है। देखो जैसे मान लो फॉर एग्जांपल, मान लो फॉर एग्जांपल देखो जैसे मान लो हमने क्या किया, एक बॉक्स लिया, इस बॉक्स में वही आर वन आर टू दो रेड बॉल हैं और जी वन जी टू दो ग्रीन बॉल्स हैं। अब मैंने कहा कि वन बॉल निकालो, वन बॉल इज ड्रॉन, एक गेंद निकालो। तो अगर हम एक गेंद निकालेंगे तो सैंपल स्पेस क्या बनेगा, या तो आर वन होगा या आर टू होगा या जी वन होगा या जी टू होगा, है ना। चार गेंदें हैं टोटल। अगर हम एक गेंद निकालेंगे तो चार पॉसिबिलिटी है, ठीक। अब मान लो इसमें से मैंने एक इवेंट ले लिया, देखो एन एस, एन एस हो गया 4। मान लो मैंने इवेंट ले लिया यहां से आर वन और आर टू। अब देखो इवेंट में रेड बॉल्स आ रही है, देखो एन ई क्या हो गया, एन ई हो गया 2। ई क्या है, ई है देखो रेड बॉल आने का इवेंट। देखो ये हो गया event of red ball, red ball आने का इवेंट, है ना। सैंपल स्पेस मतलब टोटल एक गेंद निकाला तो 4 पॉइंट्स आए। अब मैंने कहा रेड बॉल आने का इवेंट क्या है, तो रेड बॉल आने के दो पॉसिबिलिटी हैं, या तो आर वन आएगा या आर टू आएगा। तो एन ई मतलब ई में इवेंट में नंबर ऑफ पॉइंट्स कितने हो गए, 2 हो गए। तो इवेंट के भी नंबर ऑफ पॉइंट्स गिने जा सकते हैं और सैंपल स्पेस के भी नंबर ऑफ पॉइंट्स गिने जा सकते हैं, ध्यान दो, ठीक है। लिखो जरा बच्चों इसको ध्यान से।